घर के बचे मुर्मुरे खतम करने के लिए ना आखिर में सब लोग भेली बनाते हैं बड़े दिनों से हमारे घर पे भी ना बहुत सारे मुर्मुरे रखेते तो उसे खतम करने के लिए मैंने भी यही सोच है कि चलो भेली बना लेता हूं पर भेल बनाते टाइम मैं एक ऐसी चीज डालता हूँ जिससे टेस्ट अच्छा नहीं बहुत जादा अच्छा हो जाता है तो देखो सबसे पहली चीज क्या करना है तो सबसे पहल तो मैंने गयास डालू करके ले लिया है पैन और पैन में डाल देंगे मूंग फली मूंग फली ज्यादा नहीं लगभग आधा कप फिर मूंग फली को अच्छी तरसे सेख कर निकाल लेंगे फिर मैं इसमें डाल दे रहा हूँ प्यास, टमाटर, हरी मिर्च, कैरी अभी कैरी का मौसन चल रहा है और इसका टेस्ट ना सच में बहुत ज़ादा अच्छा आता है तो एक बार ना इसे ट्राइ करना आपको ज़रूर पसंद आएगा और थोड़ा सा चटपटर टेस्ट आने के लिए ना मैं आपर नमक की जगा काला नमक के यूज़ कर रहा हूँ और अगर काला नमक नहीं है तो आप इसे स्किप कर सकते है फिर सभी चीज़े टाल कर इसे मिक्स करके निगाल लेंगे और अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना